नमस्कार दोस्तों, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास Mandal Commission. तो Mandal Commission के टॉपिक को डिस्कस करने से पहले दोस्तों हम डिस्कस करते हैं इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट का। Mandal Commission जब बनाया गया था दोस्तों, तो ये बनाया गया था प्राइम मिनिस्टर श्री मोरारजी देसाई, यानी कि उनके कार्यकाल में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। इसकी जो रिपोर्ट आई थी वो सबमिट की थी वो श्रीमती इंदिरा गांधी, जो कि उस समय की प्राइम मिनिस्टर थी, उनको की। और इसकी रिपोर्ट को जो इम्प्लीमेंटेशन किया वो किया श्री बीपी सिंह ने, जो कि अलग से एक प्राइम मिनिस्टर थे। और इसकी रिपोर्ट लागू होने के बाद जो कंट्रोवर्सी आई उसको सॉल्व करने के लिए जो केस फाइल किया गया था Indira Sawhney versus Union of India, उसकी जो जजमेंट आई, या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि इसकी जो कंट्रोवर्सी सॉल्व हुई वो हुई श्री पी बी नरसिम्हा राव के दौर में, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। तो ये अलग-अलग जो स्टेप या चरण जो थे इस रिपोर्ट के या इस कमीशन के, वो जो थे वो अलग-अलग प्राइम मिनिस्टर के अंडर कंप्लीट हुए। अब चलते हैं दोस्तों Mandal Commission की तरफ। तो सबसे पहले Mandal Commission की Mandal Commission क्यों है? क्योंकि इसके जो चेयरमैन थे उनका नाम था बीपी मंडल या बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। तो उनके नाम का ही एक जो हिस्सा मंडल था उसके नाम पर इसको Mandal Commission कहा जाता है। इसको बैकवर्ड क्लासेस कमीशन भी कहा जाता है, क्योंकि इसका जो काम था वो पूरे देश में बैकवर्ड क्लासेस या जो पिछड़ी श्रेणियां हैं उनको आइडेंटिफाई करना भी था। हेडक्वार्टर जो था इस कमीशन का वो नई दिल्ली में था। जैसे कि मैंने आपको कहा कि बीपी मंडल यानी कि बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जो थे इसके चेयरमैन थे, और इसके साथ जो इसके मेंबर थे वो थे श्री दीवान मोहनलाल, श्री आर आर भोले, श्री दीना बंधु साहू। ये जो थे ये रिज़ाइन कर गए थे इन बिटवीन, और इनके बाद में डेथ हो गई थी। और इनको जो रिप्लेस किया था वो किया था श्री एल आर नायक ने। श्री के सुब्रमण्यम ये थे इसके मेंबर्स, और एस एस गिल जो थे वो इसके सेक्रेटरी थे। Mandal Commission को दोस्तों एस्टेब्लिश करने की जो फर्स्ट अनाउंसमेंट हुई थी वो पार्लियामेंट में हुई थी। जैसे कि मैंने आपको कहा कि प्राइम मिनिस्टर श्री मोरारजी देसाई जी ने की थी ट्वेंटियथ दिसंबर 1978, यानी 20 दिसंबर 1978 को। फर्स्ट जनवरी, पहली जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी यानी 1979 को इसका जो था वो नोटिफिकेशन इशू किया गया। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1979 को इस कमीशन ने एक्चुअल में वर्क करना शुरू किया था। ट्वेल्थ दिसंबर 1980 को इस कमीशन ने काम करना बंद कर दिया था, यानी कि इसका काम कंप्लीट हो चुका था। और थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1980, 1980 को इसको पब्लिश कर दिया गया था। नो दोस्तों, टास्क ऑफ द कमीशन, कि इस कमीशन का काम क्या था, क्यों अपॉइंट किया गया था। तो इसके जो दो मेजर टास्क थे, पहला तो ये कि पूरे देश में जो बैकवर्ड या पिछड़ी श्रेणियां हैं उनको फाइंड आउट करने का, उनका पता लगाने का एक क्राइटेरिया बनाना या एक मानदंड तय करना कि भाई कैसे हम पता लगाएं या वो कौन-कौन से क्राइटेरियन होने चाहिए जिनसे कि हम ये पता लगाएं कि भाई ये ये श्रेणियां या ये ये क्लासेस जो हमारे देश में वो पिछड़ी हुई हैं या बैकवर्ड हैं। दूसरा इसका काम था कि जैसे ही आपको पता चलता है कि भाई ये ये क्लासेस जो हैं वो पिछड़ी हुई है सोशली और एजुकेशनली, अब क्या करना है आपने उनकी अपलिफ्टमेंट के लिए कि उनका उत्थान कैसे हो, उसके लिए आपने सजेशन देने हैं कि भाई ये ये करिए ताकि जितनी भी ये पिछड़ी हुई श्रेणियां इनका भला हो सके और इनका समाज में जो स्टैंडर्ड है वो ऊपर उठ सके। तो ये दो मेजर टास्क थे। सिंपली हम कहें तो भाई पहले तो आप ये पता लगाइए कि कौन-कौन से पिछड़े हुए हैं, फिर उसके बाद हमें ये बताइए कि जो पिछड़े हुए हैं इनके लिए हम क्या करें कि इनको ऊपर उठाया जा सके। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, क्या ये पहला कमीशन था जो बैकवर्ड क्लासेस के लिए अपॉइंट किया गया था या डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये कमीशन जो था इससे पहले भी काका कलेलकर मिशन जो था वो अपॉइंट किया गया था 1953 में। पर अगर हम उससे भी पहले जाएं तो प्री इंडिपेंडेंस जो पीरियड था हमारा, इसमें जो थी सबसे पहले 1885 का एक कोड था जिसे कहा जाता था grant in aid code of 1885। ये जो कोड था वो बनाया गया था डिप्रेस्ड क्लासेस के स्टूडेंट्स की मदद करने के लिए कि भाई उनको थोड़ा आर्थिक मदद दी जाए ताकि जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं उनको ऊपर उठाया जा सके। तो ये जो स्टार्टिंग थी वो 1885 में ही होगी। उसके बाद ये धीरे-धीरे होती रही चीज़। अगर हम देखें तो 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसमें भी शेड्यूल कास्ट का जिक्र किया गया है और उसमें भी उनको प्रोविज़न दी गई है। इसके बाद अगर पोस्ट इंडिपेंडेंट देखें तो उसमें Mandal Commission से पहले भी कई स्टेट्स जो थी उन्होंने reservation दी थी अपने अपने हिसाब से, कम ज़्यादा जो थी एस सी एस टी या बैकवर्ड क्लासेस जो थी उनको दी थी। Mandal Commission के अंडर ही 11 क्राइटेरिया या मानदंड जो थे वो बनाए गए थे जिनके जरिए कि ये पता लगाया जा सके भाई कौन सी क्लासेस जो हैं वो पिछड़ी हुई या बैकवर्ड हैं। इसमें से सोशल 4 थे, एजुकेशनल 3 थे और इकोनॉमिक अगेन 4 थे। तो ये 11 क्राइटेरिया जो डेवलप किए गए थे। इसमें जो स्टेट्स थे, यूटी थी, उनसे भी क्वेश्चन पूछे गए थे। सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज हैं उनके लिए भी क्वेश्चनर थे या उनसे भी क्वेश्चन पूछे गए थे। जनरल पब्लिक से भी क्वेश्चन पूछे गए थे और इस कमीशन के सामने एविडेंस देने के लिए मेंबर पार्लियामेंट, जनरल पब्लिक और एक्सपर्ट्स भी अपेयर हुए थे। वो कैंडिडेट जो कि S C S T category को बिलोंग करते थे बट ऑन मेरिट सेलेक्ट हुए थे आई ए एस की सर्विसेज में, उनसे भी राय ली गई थी। obc, S C, S T का जो रिप्रेजेंटेशन था उसको भी ध्यान में रखा गया था कि भाई गवर्नमेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें किस तरह से इनका रिप्रेजेंटेशन है, कितनी इनको नौकरियां दी गई हैं। स्टेट्स और यूटी की पर्सनली इस कमीशन ने विजिट भी की थी।
और साथ ही साथ रिसर्च की जो टेक्निक्स थी वो पूरी यूज़ की गई थी। सोशो एजुकेशनल सर्वे जो था वो भी घरों में किया गया था। इवन जो सोशो एजुकेशनल सर्वे था वो विलेज लेवल पर भी किया गया। और इसी के बेसिस पर Mandal Commission ने कहा था कि भाई 52% जो पॉपुलेशन है, यानी बावन परसेंट जो पॉपुलेशन है इंडिया की, जिसमें कि 3743 जो क्लासेस हैं जो कि बैकवर्ड हैं, इसमें एससी और एसटी को एक्सक्लूड किया गया है, याद रखिएगा एससी एसटी इसमें इंक्लूड नहीं है। उनको एक्सक्लूड करने के बाद 52% और 3743 जो क्लासेस थे उनको बैकवर्ड डिक्लेयर किया गया। और दोस्तों रिपोर्ट जो थी इस Mandal Commission की वो जो इम्प्लीमेंट की गई थी ऑन अगस्त 13 1990, यानी कि 13 अगस्त और 1990 को, जैसे कि मैंने आपको बताया कि श्री वीपी सिंह उस वक्त के प्रधानमंत्री थे। 27% जो सीट्स थी वो गवर्नमेंट सर्विसेज में रिजर्व कर दी गई बैकवर्ड क्लासेस या obc अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। तो ये है दोस्तों एक ब्रीफ डिस्कशन Mandal Commission पर। Thank you very much.